बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती ने शनिवार को भभुआ की चुनाव सभा में कहा कि बीजेपी कहती है कि वो किसानों को छह हजार रुपये देगी, लेकिन हमने इसकी जगह सरकारी व निजी सेक्टर में रोजगार देने का फैसला किया है। किसानों को छह हजार देने का भाजपा का ये वादा भी झूठ का पुलिंदा उसी तरह साबित होगा जिस तरह पिछले चुनाव में किए अपने किसी वादे को इन्होंने पूरा नहीं किया। उन्होंने आगे कहा कि कांग्रेस ने मंडल आयोग की सिफारिश को रोका तो उनके दबाव में आकर वीपी सिंह की सरकार ने इसे लागू किया, क्योंकि हमने इस शर्त पर संयुक्त मोर्चा की सरकार को समर्थन दिया कि वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को भारत रत्न से सम्मानित करें और मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू करें। उन्होंने ऐसा ही किया, लेकिन एक बार फिर आरक्षण के लाभ से वंचित करने की साजिश देश में चल रही है। उन्होंने सासाराम संसदीय क्षेत्र से बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी मनोज कुमार को जीत दिलाने की अपील आमजनों से की।